Hello everyone, welcome back to my channel. Viewers, आज मैं आपको टू वर्ड्स वर्ब बताने वाली हूँ और जिनको भी इनकी मीनिंग नहीं पता है वो इसे कहीं नोट डाउन कर लें। अगर आप English को अच्छे से सीखना चाहते हैं, English में फ्लुएंसी लाना चाहते हैं तो आपको इन वर्ड्स की मीनिंग पता होनी चाहिए और मुझे पता है 75% को इनकी मीनिंग नहीं पता होगी। तो लेट अस स्टार्ट, शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहला है ब्रेक ऑफ, ठीक है, number one break off. Break off का मतलब होता है अचानक रुक जाना, ठीक है, या फिर इसका मतलब होता है ख़त्म करना। कहीं कहीं पे इसका मीनिंग ख़त्म करना आता है और कहीं कहीं पे इसका मीनिंग अचानक रुकना। जैसे कि मैंने कहा she was saying something, she was saying something but broke off as she saw him. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ वो कुछ कह रही थी, वो कुछ कह रही थी, she was saying something but broke off as she saw him, लेकिन उसे देखते ही अचानक रुक गई। तो यहाँ पे मैंने ब्रेक ऑफ का इस्तेमाल किया, इसी की सेकेंड फॉर्म, ठीक है, ब्रेक ऑफ का इस्तेमाल किया। तो आपने देखा ब्रेक ऑफ का मतलब होता है अचानक रुकना या ख़त्म करना। अब मैं आपको वर्ड्स की मीनिंग बताऊंगी, लेकिन मैं इसे सेंटेंस में इस्तेमाल करके नहीं दिखा रही हूँ, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती। ओके, अगर आप कहेंगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इसके sentences भी आपको बता के, यानी कि इसके बना के बताऊंगी, ठीक है। तो ने-, नेक्स्ट है ब्रिंग अप। ब्रिंग अप का मतलब होता है किसी का पालन पोषण करना, लालन पालन करना। ओके, नेक्स्ट है build up. Build up, build up का मतलब होता है बढ़ाना या मजबूत करना, ठीक है, मजबूत करना या बढ़ाना, बिल्ड अप। ब्रिंग अप लालन पालन करना। नेक्स्ट है number four burn down. Burn down, आपको पता होगा बर्न का मतलब होता है जलना, ठीक है। मैंने कहा बर्न डाउन, इसका मतलब होता है जब कोई चीज़ जलकर नष्ट हो जाए, ठीक है, तो जलकर नष्ट होना कहलाता है ब-, बर्न डाउन। जैसे कि उसका घर फायर में पूरा ही जलकर राख हो गया, तो बर्न डाउन। नेक्स्ट है कॉल एट। कॉल एट का मतलब होता है जब आप किसी के घर पर मिलने जाते हैं, मिलने जाते हैं, ठीक है, तो कॉल एट घर पर मिलने जाना। नेक्स्ट है नंबर सिक्स कॉल। अब मैंने यहाँ पे एट हटा, एट हटा दिया और लगा दिया फॉर, तो कॉल फॉर का मतलब हो जाएगा लेने के लिए आना, ठीक है, कॉल फॉर का मतलब लेने के लिए आना, कॉल एट का मतलब घर पर मिलने जाना, बर्न डाउन का मतलब जल, जलकर नष्ट होना, बिल्डअप मतलब बढ़ाना या मजबूत करना, ब्रिंग अप मतलब लालन पालन करना। नेक्स्ट है नंबर सेवन इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो अब मैंने लिखा है कॉल, एट हटा दिया, फॉर हटा दिया और मैंने यहाँ पे लगा दिया ओ डबल एफ, ऑफ। ठीक है, एक होता है ओ एफ और एक होता है ओ डबल एफ, दोनों की मीनिंग अलग होती है, ये आपको पता होगी। तो मैंने कहा कॉल ऑफ। कॉल ऑफ का मतलब होता है ख़त्म करना या रद्द करना, ठीक है, रद्द कर देना, कॉल ऑफ। नेक्स्ट है नंबर एट। अब मैंने ऑफ हटा दिया, अब मैंने लगा दिया ऑन, तो बन गया कॉल ऑन। कॉल ऑन का मतलब होता है मिलने। देखिए कॉल ऑन मतलब ऑन है यहाँ पे, ठीक है। इससे आप इस ट्रिक से अगर आप समझेंगे ऑफ ऑन से तो भी आपको मीनिंग क्लियर होती जाएगी और जल्दी याद हो जाएगी। तो कॉल ऑन का मतलब होता है मिलने जाना, ठीक है, कॉल ऑन मिलने जाना। नेक्स्ट है कैरी ऑन। कैरी ऑन का इस्तेमाल बहुत बार कर चुके हैं, कई बार मैंने आपको बताया भी, बताया हुआ है पहले अपनी जो पिछली वीडियोस हैं उसमें मैंने आपको बताया है। तो कैरी ऑन का मतलब होता है कोई भी काम आप कर रहे हैं उससे आप जारी रखें, ठीक है, तो जारी रखना कैरी ऑन कहलाता है। नेक्स्ट है कैरी आउट। अब यहाँ पे मैंने ऑन हटा दिया, आउट लगा दिया। तो कैरी आउट का मतलब होता है जब कोई आपको आदेश देता है और आप उस आदेश का पालन करते हैं तो आदेश का पालन करना कहलाता है कैरी आउट। कैरी आउट, आदेश का पालन करना। नेक्स्ट है नंबर इलेवन। अब मैंने लिखा है clear out. Clear out, clear out का मतलब होता है चले जाना। क्लियर आउट यानी कि चले जाना, क्लियर आउट हो गया है यानी कि चले जाना। ओके, नेक्स्ट है नंबर ट्वेल्व। अब मैंने यहाँ पे लिखा है कम। कम का मतलब आपको पता होगा और आपको ओ एफ का मतलब भी पता होगा, लेकिन अगर कम ऑफ एक साथ बोलते हैं तो इसका मतलब होता है नतीजा निकालना, ठीक है। जैसे कि आपके प्रपोजल से कोई भी नतीजा नहीं निकला तो नतीजा निकालना कहलाता है कम ऑफ। क्लियर आउट चले जाना, कैरी आउट आदेश का पालन करना, कैरी ऑन जारी रखना, कॉल ऑन मिलने जाना, कॉल ऑफ रद्द करना। आप इन वर्ड्स की मीनिंग अगर नहीं जानते थे और अभी आप जान रहे हैं तो आप इसे कहीं नोट डाउन कर लें और इसे बार-बार आप पढ़ें ताकि आपको ये जल्दी से याद हो जाए। नेक्स्ट है नंबर थर्टीन। अब मैंने लिखा है clear out. Okay, I think ये रिपीट हुआ है, तो क्लियर आउट का मतलब मैंने जैसा कि आपको बताया चले जाना होता है, क्लियर आउट। नेक्स्ट है नंबर फोर्टीन। अब मैंने यहाँ पे लिखा है क्लियर आउट हटा दिया और मैंने यहाँ पे लगा दिया ऑफ, ये भी ओ डबल एफ वाला है, तो क्लियर ऑफ का मतलब हो जाए, ये ओ एफ वाला नहीं है, ये ओ डबल एफ वाला है, इस बात का ध्यान रखिएगा, नहीं तो मीनिंग बदल जाएगी। क्लियर ऑफ का मतलब हो जाएगा भाग जाना, क्लियर ऑफ भाग जाना। नेक्स्ट है नंबर फिफ्टीन। अब मैंने लिखा है यहाँ पे चेकअप। चेकअप, चेक का मतलब होता है जांच करना, ठीक है। चेक का मतलब क्या होता है, जांच करना। तो चेकअप मतलब हो जाएगा पता लगाना या जांच करना, चेकअप।
तो चेकअप का मतलब पता लगाना या जांच करना। नेक्स्ट है नंबर सिक्सटीन। अब मैंने यहाँ पे लिखा है क्लोजअप। क्लोजअप तो क्लोजअप का मतलब क्या होता है? क्लोज अप इसका मतलब होता है कुछ समय के लिए बंद करना। कुछ समय के लिए जब आप चीज़ बंद कर रहे हैं तो उसे बोलेंगे आप क्लोज अप। ठीक है, हमेशा के लिए नहीं, लेकिन आप थोड़े समय के लिए बंद कर रहे हैं तो क्लोज अप होगा। ठीक है, नेक्स्ट है नंबर सेवनटीन। अब मैंने लिखा come into, I N in T O to, into. Come into का मतलब होता है जब आप कोई चीज, जब आपको कोई चीज़ विरासत में मिलती है, यानी कि आपके दादा परदादा से विरासत से कोई चीज़ आपको मिल रही है तो इससे बोलेंगे come in to, come in to. अगर आपको इस तरह से नहीं समझ में आ रहा है तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको इन वर्ड्स के, इन वर्ड्स का इस्तेमाल करके सेंटेंस में दिखाऊंगी ताकि आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, नेक्स्ट है नंबर एटीन, कम राउंड, धीरे धीरे स्वास्थ्य सुधरना। कम इनटू विरासत में मिलना, क्लोज अप कुछ समय के लिए बंद करना, चेकअप पालन करना या जांच करना, क्लियर ऑफ भाग जाना, क्लियर आउट चले जाना। ठीक है, क्लियर आउट। नेक्स्ट है नंबर नाइनटीन। अब मैंने लिखा है क्राई आउट। ठीक है, C R Y cry out, इसका मतलब होता है चिल्लाना। ठीक है, चिल्लाना। ये टू वर्ड्स वर्ब मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इस बात को ज़रूर ध्यान रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट है number twenty, count on. Next है काउंट ऑन। इसका मतलब क्या होगा? देखिए काउंट ऑन का मतलब होता है, इसका इस्तेमाल हम लोग बहुत बार करते हैं और इसका मतलब होता है भरोसा रखना। ठीक है, आपने पढ़ा होगा जिस कई वर्ड्स की मीनिंग भरोसा रखना होता है, लेकिन आपको ये नहीं पता होगा। देखिए काउंट ऑन का मतलब भी भरोसा रखना होता है। ठीक है, भरोसा रखना। नेक्स्ट है नंबर ट्वेंटी वन। अब मैंने लिखा है कवर फॉर, और कवर फॉर का मतलब होता है जब दूसरे के काम की जिम्मेदारी लेना, यानी कि आप किसी दूसरे के काम की जिम्मेदारी ले रहे हैं तो आप कहेंगे कवर ऑफ। ठीक है, कवर ऑफ। नेक्स्ट है नंबर ट्वेंटी टू। अब मैंने लिखा है कट इन। कट इन इसका मतलब क्या हो जाएगा? आपको पता होता है कट का मतलब होता है काटना या बीच में बोलना, बीच में बोल पड़ना। तो कट इन मतलब हो जाएगा बीच में बोल पड़ना, बीच में बोल पड़ना, कट इन। नेक्स्ट है नंबर ट्वेंटी थ्री। अब मैंने कहा कट आउट, इनके, इनको हटाया, आउट लगाया तो बन गया cut out. Cut out, cut out का मतलब हो जाता है निकाल देना, कट आउट निकाल देना, कट इन बीच में बोल पड़ना, कवर फॉर दूसरों के काम की जिम्मेदारी लेना, काउंट ऑन भरोसा रखना, क्राई आउट चिल्लाना, क्राई आउट चिल्लाना। ओके, नेक्स्ट है नंबर ट्वेंटी फोर।
Do up. Next है number twenty four do up. Do up का मतलब क्या होगा? Do up का मतलब होता है जब आप अपना कमरा ठीक ठाक करते हैं, ठीक है, ठीक ठाक रखते हैं, तो कमरा ठीक ठाक करना ये कहलाएगा आपका do up, कमरा ठीक ठाक करना, ठीक है, do up. Next है नंबर ट्वेंटी फाइव। अब मैंने लिखा है यहाँ पे ड्रॉ नियर। ड्रॉ नियर इसका मतलब क्या होगा? Do up का मतलब कमरा ठीक ठाक करना, ड्रॉ नियर का मतलब होता है पास आना, पास आना। नेक्स्ट है number twenty six fall back. Fall back का मतलब होता है जब आप किसी से पीछे हट जाते हैं, ठीक है, तो उसे कहते हैं फॉल बैक, पीछे हटना फॉल बैक कहलाता है। ड्रॉ नियर पास आना, do up कमरा ठीक ठाक करना, फॉल बैक पीछे हटना। That's all in today's video. Video अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। कोई भी क्वेश्चन हो तो आप ज़रूर कमेंट करके पूछें, और अगर आप चाहते हैं कि इनका इस्तेमाल मैं आपको सेंटेंस में करके दिखाऊं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। जितने वोट्स होंगे उस हिसाब से नेक्स्ट वीडियो आपकी ज़रूर बनेगी। Thanks for watching. Like share करने में कंजूसी ना करें।